हाई फ्रेंड्स इंडिया की फार्मसी यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपको बड़ियासी और सफशर इस्तिमाल किये जैने वाली क्लोबेट जीयम क्रीम का रिवी बताएंगे क्लोबेट जीयम तो सभी इस्तिमाल करते हैं क्लोबेट जीयम क्रीम के हम बहुत सारे उपयोग जान आपको बताएंगे जो हमें मालुम है क्लोबेट जीयम स्कीन क्रीम यह सच में बहुत ग्रेट ऐसा प्रोडॉक्टी आप सभी नहीं से कम से कम एक बार तो इस्तमाल किया होगा यह बहुत ही फेमस है जेनरिक पी है जिसके कारण सब एरिया में अभेलिपल है यह OTC मिलती है यह डर्मेट टोसेस का इलाज करने के लिए बहुत ही फाइदा मन्द है सिंसरा इस सवाराइस से लेकर ददाद का खुजली है यह हम एजय करते हैं यह एक जिमान, कॉंटेक्ट डर्मटेटीज, दाथ, काज, खुजली, सपित दाग, एतलेट, फूट, पिटाइरेस, वर्सिकोलार, इस्ट इन्फिक्शन ओफ जैना, यह कोवन इस्ट इन्फिक्शन क्यों नहों, रिंग वर्म हो, यह जैंगों के बीच आने वाली खुजली क्यों नहों, उस में मानों, बहुती बड़ी ऐसा कंपोदिशन है, जो सेकंडरी इन्फिक्शन ओप स्कीन को टैकल करने के लिए, उससे सामना करने के लिए सक्षम है, आप सबी जानते हैं कि जो कलोबेट असोल है, यह कॉर्टिकोईडी, एक स्टेरोडे, यह स्कीन की इंफ्लमेशन, जो द जो नियों में इसे हैं, यह जो एंटि बैक्टरिल होता है, यह क्या करता है, कि बार बार आने वाले फंगल इंफ्रिक्शन जो है, वो होनने दिता, और कलोटर में जो यह तो एंटि फंगल है, यह ट्रिपल अक्शन फॉर्मला है, एंटि इंफ्लमेटरी, एंटि फंगल औ और एंटी बैक्टरियल इसे डॉक्टर की सला से लेना चाहिए हम यह कहते हैं अगर बहुत सारे लोग बहुत सारे स्रिफ रोश इसे विदर प्रिस्क्रिप्शन लेते हैं और क्यों ना ले सच में गिरेट ऐसा प्रोड़क्ट है जो जनरिक है और कम रेट में अवेलेबल होत खुजली या खरवा क्यों ना हो इसका इलाज करने के लिए सच में ग्रेट ऐसा प्रोड़क्ट है साइड इफेक्ट भी है कुछ जैसे की पीडिंग या स्कीन का बदलता रंग या खुजली प्रिकॉशन अगर ऐलर्जिक हो इसके कोई भी कंटेंट से तो इसका इस्तमाल ना करें अगर आपको इसे इस्तमाल करना है तो इलाज शेत्र साब करके सुकानी के बाद इस्तमाल करें अगर आपको खरवा है यानिक एथलेट फोडे दो उंगलियों के बीच या पपड़े दर दब्ब्ब आते है या ज्याद जलन होती है तो इसे सिर्फ रात में लगए एंटिफुंगल टाबलेट के साथ इसमें मुझे थे कि फिलेको नजर की 150 टाबलेट अगर आपको वीडियो और दी जानकरी पसंद दे तो लाइक शेर करना ना मुली वीडियो देखने के लिए धन्यवाद